सभी को जय हिंद। मैं नितिन निकोडे स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel mission NCC the way of success में। देखिएगा शाम के आठ बज चुके हैं, हम लाइव आ चुके हैं। फटाफट सभी कैडेट जल्दी से लाइव आ जाएं और चार्ट बॉक्स में बता दो आज की इस क्लास में कौन कौन प्रेजेंट है। तो आज का एक वेरी इंपॉर्टेंट क्लास होने वाला है। तो आज की इस क्लास में हम बात करेंगे NCC entrance test के बारे में। तो आप सभी को पता है जब भी आप एनसीसी में भर्ती होने के लिए जाते हो तो आप सभी को पहले फिजिकल टेस्ट देना होता है एनसीसी का, उसके बाद आपको एनसीसी का एंट्रेंस टेस्ट देना होता है। तो फिजिकल टेस्ट में क्या क्या होता है, उसमें आपकी हाइट नापी जाती है, आपका वेट काउंट किया जाता है, फिर उसके बाद में आपकी रनिंग होती है, फिर सीटअप्स निकालना है, पुशअप्स निकालना है, पुलअप्स निकालना है। तो वो सारी एक्टिविटीज आपके एनसीसी के फिजिकल टेस्ट में चलती है। तो उसके ऊपर मैंने एक डिटेल में वीडियो बनाया है, उस वीडियो का जो लिंक है मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक करिएगा, आपको एनसीसी फिजिकल टेस्ट के बारे में सारी इंफॉर्मेशन आप सभी को उस वीडियो में मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। तो आज के इस वीडियो में या आज की इस क्लास में हम बात करने वाले NCC entrance test के बारे में। तो NCC entrance test में किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाते वो आपको आज की इस वीडियो में पता चलने वाला है। तो जितने भी हमारे रेगुलर वाले कैडेट्स है, सभी कैडेट जल्दी से लाइव आ जाए और चार्ट बॉक्स में बता दो मुझे, जल्दी से रिस्पॉन्ड करो, ठीक है। तो अभी तो वैसे ये लाइव नहीं चल रहा है, ये प्रीमायर चल रहा है। तो प्रीमायर में आप सभी के जो चार्ट है वो मैं पढ़ सकता हूं, उसके जो रिप्लाई है वो चार्ट बॉक्स में मैं दे सकता हूं, ठीक है। मैं सिर्फ यहां से आप सभी के जो नाम है वो नहीं ले सकता, ओके। तो हमारी ना क्लासेस चलेगी भाई 11 सितंबर, याद रखेंगे 11 सितंबर से हमारी क्लासेस चलेगी रोज रात को 8 बजे और सुबह 8 बजे, ठीक है। 11 सितंबर 2021 से क्लासेस चलने वाली है, टेंशन ना लो। अभी हम थोड़ा गांव आके आप सभी को पता है आ, तो इसलिए मैं लाइव नहीं ले पा रहा हूं यहाँ पे, लेकिन don't worry, 11 सितंबर यानी कल से, ठीक है, कल से हमारी क्लासेस स्टार्ट हो रही है, ये आप याद रखेंगे। तो चलिए बिल्कुल आज की ये क्लास को हम स्टार्ट करेंगे NCC entrance test के बारे में। तो यहां से मैं हट जाता हूं, ठीक है। तो बाकी चीजें जो है आप सभी को देखिएगा, एक बात मैं आप सभी को बता दूं, हर किसी को आंसर देना है। इस क्वेश्चन के जो आंसर है, मैं आप सभी कुछ क्वेश्चन भी आज पूछने वाला हूं, तो उन सभी के आंसर आप सभी को देना है। ऐसा नहीं करना है कि आंसर नहीं दोगे तो आंसर नहीं, ऐसा नहीं करना है, सभी का आंसर देना है, कुछ ना कुछ आंसर दो, लेकिन देने की कोशिश करो आंसर, ओके। चलिए तो यहां से मैं हट जाता हूं ताकि आप सभी को और अच्छे से दिखाई दे, ओके। तो चलिए आप देख सकते हो आप सभी के सामने से, तो मैंने मैं तो हट गया हूं, अभी आप सभी अच्छे अच्छे से आप सभी को ना ये दिखाई देगी सारी चीजें। तो देखिएगा mission NCC model question paper 14, तो आज का चौदहवां क्वेश्चन पेपर है, ठीक है। आप में से ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिन्होंने मॉडल क्वेश्चन पेपर part one, part two, part three नहीं देखा है, तो सीधा आप ना कितवा देख रहे हो, तो आप जो है वो चौदहवां मॉडल क्वेश्चन पेपर आप देख रहे हो। तो अगर आप सभी को वो सारी मॉडल क्वेश्चन पेपर देखना है, मॉडल question paper one, model question paper two, three, four, five, ये सारी सीरीज अगर देखना है तो मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई है। प्लेलिस्ट का जो नाम है वो NCC entrance test.
NCC entrance test 2021 इस तरीके से मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई है। इस प्लेलिस्ट का जो लिंक है मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक करिए, दूसरा लिंक आपको मिल जाएगा NCC entrance test का, तो उसके ऊपर क्लिक करके आप इस वीडियो को ना इस एक एक बार अगर आप इस प्लेलिस्ट में चले जाते हो तो आपको पूरी वीडियोस एक ही प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, ठीक है। तो आपका पेपर सॉल्व करने के लिए आपके पास एक घंटे का समय होता है और जो मैक्सिमम मार्क्स होते हैं वो 50 मार्क होते हैं, हो सकता है 100 भी मार्क्स होंगे, ठीक है। ये डिपेंड करता है आपके एनसीसी के टीचर पर, ओके, जिन्हें हम एएनओ सर और पीआई स्टाफ कहते हैं। तो पीआई स्टाफ के ऊपर भी डिपेंड होता है, आपके एनसीसी के एएनओ सर के ऊपर भी डिपेंड होता है कि वो इस साल कितने मार्क्स का पेपर आपसे लेंगे। तो मैक्सिमम मार्क्स होंगे 50, एक घंटे का समय होता है। तो किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसका एक मॉडल क्वेश्चन पेपर आप सभी के सामने। तो आज के इस मॉडल क्वेश्चन पेपर में हम स्पोर्ट्स के रिलेटेड ज्यादा क्वेश्चन करने वाले हैं। तो क्वेश्चन आप सभी के सामने फर्स्ट, निम्नलिखित में से विटामिन ई का अच्छा स्रोत कौन सा है? तो विटामिन ई का अच्छा स्रोत कौन सा है? तो जो भी आपका राइट आंसर है सभी मुझे चार्ट बॉक्स में बता दो। अगर आप पूरा आंसर नहीं लिख सकते हो तो कम से कम ट्राई करो A B A B C D या इस तरीके से कुछ ना कुछ ट्राई करो, लेकिन आंसर सभी को देना है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर है option D is the right answer. ताजी सब्जियां जो है वो विटामिन ई का अच्छा स्रोत है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन सभी के सामने है, मानव शरीर में कुल हड्डियां कितनी होती है? तो आप सभी को पता है भाई 206 हड्डियां होती है, ठीक है, 206 हड्डियां होती है, याद रखेंगे, ठीक है। आप में से बहुत सारे स्टूडेंट ने आंसर दे दिया है, तो मैं आप सभी के जो चार्ट है वो तो पढ़ रहा हूं, साथ में आप सभी को मैं रिस्पॉन्ड भी कर रहा हूं, रिप्लाई भी दे रहा हूं, ओके। चलिए जो भी विनर्स है उनके नाम मैं ले रहा हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सभी के सामने, भारत का सबसे पुराना फुटबॉल क्लब कौन सा है? तो देखिए इसमें option B is the right answer, Mohun Bagan. याद रखिए मोहन बागान ये जो फुटबॉल क्लब है वो भारत का सबसे पुराना क्लब है। तो ये जो है फुटबॉल क्लब, तो ये जो है वो कोलकाता में स्थित है। कहां पर है? तो कोलकाता, याद रखेंगे कोलकाता में स्थित है। और इसकी जो स्थापना हुई थी ना वो हुई थी 15 अगस्त 1889 में, ठीक है, 1899 में, 15 अगस्त 1899 में इसकी स्थापना हुई थी। और ये जो है वो राष्ट्रीय, भारत का जो राष्ट्रीय फुटबॉल क्लब भी इसे जाना जाता है, भारत का राष्ट्रीय फुटबॉल क्लब है ये। और एशिया का सबसे पहला फुटबॉल क्लब है, ये भी याद रखेंगे। और भारत का भी सबसे पहला फुटबॉल क्लब है जिसका नाम है मोहन बागान, ठीक है, जो कि कोलकाता में स्थित है। 15 अगस्त 1889 में इसकी स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन सभी के सामने है, तैराकी के कितने प्रकार है? ठीक है, आप सभी को पता है तैराकी यानी स्विमिंग, तो स्विमिंग के कितने प्रकार होते हैं? तो बिल्कुल ऑब्वियस सी बात है भाई चार प्रकार होती है। आप सभी ने आंसर बिल्कुल सही बताया, option C is the right answer. अब चार प्रकार होते हैं तो हमें तो ये तो पता चल गया, लेकिन उनके नाम क्या होते हैं? स्विमिंग के चार प्रकार होते हैं तो उनके नाम क्या है, तो वो अभी हम समझते हैं चार प्रकार कौन कौन से होते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है सभी के सामने, तैराकी में सबसे तेज स्ट्रोक कौन सा होता है? ठीक है, स्विमिंग में जो है वो सबसे तेज स्ट्रोक कौन सा होता है, फास्ट स्ट्रोक कौन सा होता है? तो आपके सामने ऑप्शन है breast stroke, butterfly, free style या बैक स्ट्रोक। जो भी आपका राइट आंसर है जल्दी से बता दो। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, फ्री स्टाइल जो है वो जो है वो स्विमिंग में ना सबसे तेज स्ट्रोक माना जाता है फ्री स्टाइल। ओके, तो अभी क्या बता, एक बात मैं आप सभी को बताऊं कि मैंने आप सभी को क्वेश्चन पूछा था कि स्विमिंग के कितने प्रकार होते, तो आप सभी ने मुझे बताया कि स्विमिंग के चार प्रकार होते। तो अभी स्विमिंग के कौन कौन से चार प्रकार होते हैं? तो सबसे पहले ब्रेस्ट स्ट्रोक, बटरफ्लाई, उसके बाद में फ्री स्टाइल, फिर बैक स्ट्रोक। ठीक है, तो ये चार जो है वो स्विमिंग के प्रकार होते हैं। तो तैरा स्विमिंग में सबसे तेज स्ट्रोक कौन सा माना जाता है? तो फ्री स्टाइल। ठीक है, फ्री स्टाइल जो है वो सबसे तेज स्ट्रोक माना जाता है स्विमिंग में। नेक्स्ट क्वेश्चन सभी के सामने, अगला क्वेश्चन है फ्रेंच ओपन 2020 किसने जीता था? फ्रेंच ओपन 2020 किसने जीता था? ये यहाँ पे मेंस की बात हो रही है। ठीक है, फ्रेंच ओपन जो है वो एक टेनिस टूर्नामेंट होता है। ठीक है, फ्रेंच ओपन तो ये एक क्ले कोर्ट पे खेला जाता है, टेनिस टूर्नामेंट होता है फ्रेंच ओपन। तो फ्रेंच ओपन 2020 किसने जीता था? तो राफेल नडाल ने जीता था। Option A is the right answer. ठीक है, तो ये मेंस की बात हो रही है यहाँ पे। ओके, मेंस की बात हो रही है, तो राफेल नडाल ने जो है वो फ्रेंच ओपन जीता था 2020। नेक्स्ट क्वेश्चन सभी के सामने, नेताजी सुभाष नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान, नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान कहां पर स्थित है? तो बिल्कुल आप में से सभी स्टूडेंट ने बिल्कुल सही जवाब दिया, option A is the right answer, Patiala में, पंजाब में। ओके, पटियाला पंजाब, नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनिसेफ इंडिया का पहला यूथ एम्बेसडर किसे बनाया गया? ठीक है, यूनिसेफ ने आ, इंडिया का पहला यूथ एम्बेसडर जो है वह किसे बनाया? तो आप सभी को पता है option A is the right answer, Hima Das को बनाया। ठीक है, Hima Das is the right answer. Next question सभी के सामने है, 100 इंटरनेशनल गोल करने वाले यूरोप के पहले खिलाड़ी कौन बने? 100 इंटरनेशनल गोल, अब गोल की बात जब आती है तो ये जो वर्ड्स है तो ये फुटबॉल से संबंधित है। ठीक है, 100 इंटरनेशनल गोल करने वाले यूरोप के पहले खिलाड़ी कौन बने? तो ये फुटबॉल से संबंधित है। तो आपके सामने ऑप्शंस है Mohamed Salah, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo या नेमार जूनियर। जो भी राइट आंसर है आपका तो जल्दी से मुझे चार्ट बॉक्स में बता दो। चलिए, तो इसका सही जवाब है option C is the right answer, Cristiano Ronaldo. ठीक है, वो जो है वो 100 इंटरनेशनल गोल करने वाले यूरोप के पहले खिलाड़ी बने। ठीक है, यूरोप के पहले खिलाड़ी बने। अगर पूरे वर्ल्ड की अगर बात करें, पूरे विश्व में जो है वो क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो है वो सेकंड नंबर के खिलाड़ी है जिन्होंने जो है आ, आ, सबसे पहले हंड्रेड इंटरनेशनल गोल किए, ठीक है। सेकंड नंबर के खिलाड़ी माने जाते हैं पूरे वर्ल्ड में, पूरे विश्व में हंड्रेड गोल करने वाले फुटबॉल के सेकंड नंबर के खिलाड़ी क्रिस्टियानो रोनाल्डो। अगर यूरोप की अगर बात करेंगे तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो फ़र्स्ट नंबर के, ठीक है। चलिए ये याद रखेंगे सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है सभी के सामने, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार किसे मिला, ठीक है। तो सबसे पहले राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार आप सभी को पता है ये क्रीड़ा क्षेत्र में, ठीक है, स्पोर्ट्स में जो है वो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया जाता है। तो सबसे पहले आ, किसे मिला था राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार? तो इसका सही जवाब है विश्वनाथन आनंद सर को, ठीक है। Option B is the right answer, Viswanathan Anand sir. अब ये विश्वनाथन आनंद सर जो है वो कौन सा स्पोर्ट्स खेलते हैं? तो ये भाई ये खेलते हैं चेस। क्या खेलते हैं? तो चेस खेलते हैं, ये आप याद रखेंगे। और इन्हें जो है वो 1992 में ये पुरस्कार से सम्मानित किया गया। कौन से? तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से इन्हें 1992 में सम्मानित किया गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन सभी के सामने अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली गर्ल्स फुटबॉल एकेडमी कहां पर शुरू हुई? ठीक है, भारत की पहली गर्ल्स फुटबॉल एकेडमी कहां पर शुरू हुई? तो ऑप्शन से आपके सामने जयपुर है, बैंगलोर, भोपाल या नई दिल्ली। तो इसका सही जवाब है option B, Bangalore is the right answer. तो बैंगलोर में जो है वो भारत की पहली गर्ल्स फुटबॉल एकेडमी शुरू हुई, ठीक है। तो अगर आप सभी के जो चार्ट्स है वो मैं पढ़ रहा हूं, साथ में आप सभी को मैं रिप्लाई भी दे रहा हूं, आंसर सभी को बनाना है, बताना है। जो भी विनर्स है उनके जो नाम है मैं हाईलाइट कर रहा हूं चार्ट बॉक्स में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सभी के सामने, भारतीय फुटबॉल टीम का कप्तान कौन है? ठीक है, तो भारतीय फुटबॉल टीम के कप्तान कौन है? तो option B is the right answer, Sunil Chhetri sir जो है वो भारतीय फुटबॉल टीम के कप्तान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय फुटबॉल टीम के कोच, ठीक है, भारतीय फुटबॉल टीम के कोच कौन है? तो इगोर स्टीमक सर, ठीक है, इगोर स्टीमक सर जो है वह भारतीय फुटबॉल टीम के कोच है। Next question is on your screen, आप सभी के सामने अगला क्वेश्चन। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर? पीवी सिंधु कौन सा खेल खेलती है? पीवी सिंधु, ऑप्शन से आपके सामने शूटिंग है, मुक्केबाजी, तैराकी या बैडमिंटन। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी बैडमिंटन, ठीक है, पीवी सिंधु मैम जो है वो बैडमिंटन खेलती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बिल्कुल आप सभी के चार्ट्स में पढ़ रहा हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2020 किसने जीता था? महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2020 किसने जीता था? तो option B is the right answer, Australia ने जीता था। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सभी के सामने, रणजी ट्रॉफी 2020 किसने जीती थी? तो रणजी ट्रॉफी जो है वो 2020 वो सौराष्ट्र में जीती थी, ठीक है, सौराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है कैलिबर, ठीक है, ये जो वर्ड्स है कैलिबर वर्ड जो है वो किस खेल से संबंधित है? कैलिबर, तो कैलिबर जो है वो शूटिंग से संबंधित है। अगर आप एनसीसी कैडेट हो तो आप सभी को पता होगा कैलिबर का वर्ड्स, कैलिबर ये जो वर्ड्स है वो शूटिंग के रिलेटेड है। अगर आप एनसीसी कैडेट नहीं हो तो भी आप याद रखेंगे shooting is the right answer. Calibre जो वर्ड्स होता है वो शूटिंग से संबंधित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है उबेर कप, उबेर कप किस खेल में दिया जाता है? तो उबेर कप आप सभी को पता है, तो उबेर कप जो है भाई ये दिया जाता है किसमें? बैडमिंटन में। Okay, option C is the right answer, badminton में उबेर कप दिया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सभी के सामने है, ओलंपिक झंडे में कितने रिंग्स होते हैं? ठीक है, ओलंपिक का फ्लैग तो आप सभी ने देखा होगा ना, तो उसमें कुछ इस तरीके से रिंग होते हैं, ठीक है, इस तरीके से ना कुछ रिंग्स होते हैं। तो ये आपने फ्लैग देखा होगा, तो इसमें ना पांच रिंग्स होते हैं। कितने रिंग्स होते हैं? तो पांच रिंग्स होते हैं। तो उसमें वो रिंग में ना एक कलर नीला होता है, पीला होता है, काला, हरा और लाल, ठीक है, ये कलर के जो है कलर होते हैं उस रिंग के। तो ओलंपिक झंडे में पांच रिंग्स होते हैं, ये आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, लेडी रतन टाटा ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो लेडी रतन टाटा जो ट्रॉफी है वो जो है वो हॉकी से संबंधित है। Option B is the right answer, lady Ratan Tata trophy वो हॉकी से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तो आंसर सभी को बताना है, कंजूसी नहीं करना है आंसर देने में, और सभी के चार्ट्स में पढ़ रहा हूं, साथ में मैं आप सभी को रिप्लाई भी दे रहा हूं, ठीक है। तो दीपिका कुमारी का संबंध किस खेल से? तो भैया दीपिका कुमारी किस खेल से संबंधित है? तो तीरंदाजी। Okay, option A is the right answer, तीरंदाजी से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन सभी के सामने, बैटन कप, बैटन कप किस खेल से संबंधित है? तो option B is the right answer, hockey के संबंधित है बैटन कप। ओके चलिए, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है CK Naidu cup, CK Naidu cup किस खेल से संबंधित है? सीके नायडू कप तो ये होगा क्रिकेट से, ठीक है। तो सीके नायडू कप जो है वो क्रिकेट से संबंधित है। Option B is the right answer. तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आप सभी के सामने, नीरज चोपड़ा किस खेल से संबंधित है? तो नीरज चोपड़ा जो है वो भाला फेंक से संबंधित है, ठीक है, भाला फेंक। नेक्स्ट क्वेश्चन सभी के सामने, ओलंपिक खेलों में एकल वर्ग में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय कौन थे? ठीक है, ओलंपिक खेलों में एकल वर्ग में सिंगल्स में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय कौन है? तो आप सभी को पता होगा कौन होंगे, ठीक है। क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है। तो ये क्वेश्चन आप सभी के लिए, ओके। ये थे कुछ बेसिक क्वेश्चन। इसी तरह के जो बेसिक क्वेश्चन है वो आपके एनसीसी के एंट्रेंस टेस्ट में पूछे जाते हैं, इसलिए ज्यादा टेंशन लेने वाली बात नहीं है। आप जो एनसीसी का जो एंट्रेंस टेस्ट होता है ना उसे आप आराम से क्लियर कर पाओगे, ओके। तो सभी जल्दी से मुझे बता दो कि आज मैंने आप सभी को 25 क्वेश्चन पूछे थे, ठीक है। तो 25 में से आप सभी के कितने क्वेश्चन के आंसर सही है जल्दी से मुझे चार्ट बॉक्स में बता दो, ठीक है। सभी के चार्ट्स में पढ़ रहा हूं, एवरीवन, जितने भी स्टूडेंट आप लास्ट तक देख रहे हो ना, तो जल्दी से बता दो हमने कितने क्वेश्चन पूछे थे, 25 क्वेश्चन, तो आपके कितने क्वेश्चन सही आए, ठीक है। तो जल्दी से बता दो चार्ट बॉक्स में। बहुत बढ़िया एवरीवन, ओके। सभी के मैं चार्ट्स पढ़ रहा हूं, जल्दी से बता दो। और जो है वो कल से हमारी सुबह आठ बजे और रात को आठ बजे क्लास स्टार्ट हो रही है। तो कल का कौन सा दिन है, तो तारीख याद रखो, दिन तो मुझे नहीं पता लेकिन तारीख याद रखो, ग्यारह सितंबर 2021। ओके, 11 सितंबर 2021 से हमारी सुबह भी क्लास चलने वाली है और शाम को भी चलने वाली है। टाइमिंग होगा 8 बजे सुबह, शाम को भी 8 बजे, दोनों भी समय में 8 बजे का टाइमिंग होगा, ये भी आप याद रखेंगे। ओके, तो बाकी और चीजें क्या है, तो बाकी मिलेंगे कल की लाइव वाली क्लास में। ओके, सभी के चार्ट्स में पढ़ रहा हूं, आप डोंट वरी, टेंशन ना लो एवरीवन। और आप उस प्लेलिस्ट में जरूर जाइएगा, अगर पूरी वीडियोस अगर आपको देखना है ना तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, NCC entrance test 2021-22, इस तरीके से मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई है, ठीक है, NCC entrance test 2021-22। तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जल्दी से जाओ, क्लिक करो, पूरा वीडियो देख लो। ओके, तो चलिए बिल्कुल मिलते हैं, और सभी को गुड नाइट। और जिन्होंने अभी तक खाना नहीं खाया है तो खाना भी खा लीजिए, ठीक है। 2 दिन हमारी क्लास बंद थी, कुछ पर्सनल इश्यू थे, बाकी आप अच्छे से खाना खा लीजिए। सभी को गुड नाइट। तो चलिए बिल्कुल मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा अलविदा। आपके कीमती समय निकाल कर वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। मिलता है दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम। और सेशन को एक बार लाइक भी कर दीजिए, वीडियो को सभी लाइक भी कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। Bye everyone.
हम सब भारतीय हैं।